नमस्कार, कार्यक्रम Parliament This Week में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ अर्चना मिश्रा। Sansad TV के इस खास कार्यक्रम में हम बात करेंगे उपराष्ट्रपति और लोकसभा अध्यक्ष से जुड़ी कुछ खास खबरों की, साथ ही डालेंगे नजर संसद भवन परिसर से जुड़ी तमाम गतिविधियों पर। तो शुरुआत करते हैं Parliament This Week की, लेकिन सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। लोकसभा अध्यक्ष ने नए संसद भवन के निर्माण कार्य का किया निरीक्षण, निर्माण कर रहे मजदूरों को दीपावली की दी शुभकामनाएं। कहा, श्रमिकों का पसीना और श्रम का देश के लोकतांत्रिक मूल्यों में अहम योगदान। जयपुर के भगवान महावीर कैंसर हॉस्पिटल के पच्चीसवें स्थापना दिवस समारोह में उपराष्ट्रपति का संबोधन। कहा, प्रधानमंत्री की पहल पर गरीबों और जरूरतमंदों को स्वास्थ्य सुविधाओं का मिल रहा लाभ। लोकसभा अध्यक्ष ने संसद भवन में संसदीय क्षेत्र के किसानों से की मुलाकात। संबोधन में कहा कि सरकार किसानों की आय को दोगुना करने के लिए है प्रयासरत, आधुनिक तकनीकी के इस्तेमाल की दी सलाह। पर्यटक पुलिस राष्ट्रीय सम्मेलन में लोकसभा अध्यक्ष Om Birla का संबोधन, पर्यटकों को सुरक्षित वातावरण उपलब्ध कराने की आवश्यकता पर दिया जोर। सर्वाधिक विविधता वाले देश में पुलिस अधिकारियों को व्यापक कार्य योजना बनाने का दिया सुझाव। राज्यसभा सचिवालय की ओर से संसद भवन परिसर में दीपावली महोत्सव का आयोजन। बालयोगी सभागार में श्रीलंका के एक ग्रुप ने रामायण नृत्य वाटिका की दी प्रस्तुति। कार्यक्रम में बढ़ते आगे। लोकसभा अध्यक्ष Om Birla ने संसद के नए भवन के निर्माण कार्य का निरीक्षण किया। इस मौके पर उन्होंने वहां काम कर रहे श्रमिकों को दीपावली की शुभकामनाएं दी। लोकसभा अध्यक्ष ने कहा कि संसद के निर्माण कार्य में जुटे लोग जिस कड़ी मेहनत और परिश्रम के साथ लोकतंत्र के मंदिर का निर्माण कर रहे हैं, इसके लिए वे साधुवाद के पात्र हैं।
लोकसभा अध्यक्ष Om Birla ने संसद के नए भवन के निर्माण कार्य का निरीक्षण किया। उन्होंने वहां काम कर रहे श्रमिकों को दीपावली की शुभकामनाएं दी। उन्होंने कहा कि जिस कड़ी मेहनत और परिश्रम से वे लोकतंत्र के मंदिर का निर्माण कर रहे हैं, उसके लिए वो साधुवाद के पात्र हैं। इनमें से कई श्रमिक ऐसे हैं जो भवन के शिलान्यास से लेकर आज तक वहीं पर काम कर रहे हैं। उन्होंने भवन की नींव से लेकर शीर्ष तक के निर्माण कार्य से जुड़े संस्मरण भी साझा किए। इस अवसर पर श्रमिकों का मुंह मीठा करवाया गया और उनके उज्जवल भविष्य की कामना की।
उपराष्ट्रपति Jagdeep Dhankhar ने जयपुर में भगवान महावीर कैंसर हॉस्पिटल के पच्चीसवें स्थापना दिवस समारोह में शिरकत की।
कैंसर हॉस्पिटल के रजत जयंती समारोह को संबोधित करते हुए उपराष्ट्रपति ने कहा कि प्रधानमंत्री की पहल पर आयुष्मान भारत योजना के माध्यम से गरीबों और जरूरतमंदों को गुणवत्तापूर्ण और सस्ती दवा सुनिश्चित करने के लिए व्यापक कदम उठाए जा रहे हैं। उन्होंने कोविड महामारी के दौरान स्वास्थ्य कर्मियों के कामों की सराहना की। साथ ही कहा कि भगवान महावीर कैंसर हॉस्पिटल जिन मूल्यों के साथ सेवा कार्य कर रहा है वो अन्य अस्पतालों को उदाहरण पेश करेगा। उपराष्ट्रपति Jagdeep Dhankhar ने कहा कि भारत की सभ्यता और संस्कृति हमें सिखाती है कि हमें जरूरतमंद और वंचित वर्ग की मदद करनी चाहिए। उपराष्ट्रपति Jagdeep Dhankhar ने ये बात भगवान महावीर कैंसर हॉस्पिटल के पच्चीसवें स्थापना दिवस समारोह को संबोधित करते हुए कही। उपराष्ट्रपति ने कहा कि लोगों को समाज में जरूरतमंद और वंचित वर्गों की मदद के लिए कुछ समय जरूर देना चाहिए।
To wipe out the tears of the poor is job of everyone, because that is the mandate given by our Creator. Now Ratanmal Kothari and his entire team, they exemplify that if you are determined to give back to the society, success will come easily. I was reflecting on their health. If you give, you gain greatly.
उपराष्ट्रपति ने कहा कि किसी भी अस्पताल के बुनियादी ढांचे का निर्माण आसान है, लेकिन कैंसर रोगियों को अच्छी देखभाल प्रदान करने के लिए गुणवत्ता वाले मानव संसाधन, नवीनतम तकनीकी, विश्वसनीयता और भावनात्मक प्रतिबद्धता की आवश्यकता होती है। उन्होंने कहा कि भगवान महावीर कैंसर अस्पताल जिन मूल्यों के साथ लोगों की सेवा कर रहा है वो सराहनीय है।
It is a shining example and it resonates in our ears as the essence of our civilizational ethos, that we are accountable to the Almighty, our Creator, that we must give back to the society all that we can give. I am so happy and delighted that the younger generation is fully equipped and ready mentally and spiritually to carry this mandate, take this baton, and the day is not far when this hospital, living up to the ideals of Bhagwan Mahavir, he stood for those five fundamentals. It will be a leading one in Asia, I have no doubt about it.
बता दें कि भगवान महावीर कैंसर अस्पताल की स्थापना साल उन्नीस सौ सत्तानवे में की गई थी। कार्यक्रम के दौरान अस्पताल के चेयरमैन, वाइस चेयरमैन, ट्रस्टी और कई गणमान्य लोग मौजूद रहे।
लोकसभा अध्यक्ष Om Birla ने अपने संसदीय क्षेत्र कोटा बूंदी से दिल्ली पहुंचे करीब तीन सौ किसानों से संसद भवन में मुलाकात की। कोटा बूंदी के ये किसान दिल्ली में आयोजित किसान सम्मान सम्मेलन में हिस्सा लेने पहुंचे हुए थे। लोकसभा अध्यक्ष ने बाल योगी सभागार में किसानों को संबोधित किया। इस मौके पर उन्होंने कहा कि सरकार किसानों की आय को दोगुना करने के लिए लगातार प्रयासरत है। किसान सम्मेलनों और प्रदर्शनियों के जरिए उनको जागरूक करने में जुटी है। उन्होंने अपने संसदीय क्षेत्र के किसानों से आह्वान किया कि वे खेती में आधुनिक तकनीकी का इस्तेमाल करें ताकि उनकी पैदावार और आमदनी दोनों बढ़ सके।
लोकसभा अध्यक्ष Om Birla ने अपने संसदीय क्षेत्र कोटा बूंदी से दिल्ली पहुंचे करीब तीन सौ किसानों से संसद भवन में मुलाकात की। कोटा बूंदी के ये किसान दिल्ली में आयोजित किसान सम्मान सम्मेलन में हिस्सा लेने आए थे। सम्मेलन में हिस्सा लेने के बाद ये किसान अपने सांसद और लोकसभा अध्यक्ष Om Birla से मिलने संसद भवन पहुंचे। उन्होंने अपने चेंबर में किसान प्रतिनिधियों से बातचीत की और उनकी समस्याओं और चिंताओं को सुना। इसके बाद लोकसभा अध्यक्ष ने बाल योगी सभागार में किसानों को संबोधित किया। इस अवसर पर लोकसभा अध्यक्ष Om Birla ने अपने संसदीय क्षेत्र के किसानों से आह्वान किया कि वो खेती में आधुनिक तकनीक का इस्तेमाल करें ताकि उनकी पैदावार बढ़े और लागत कम हो।
हमारे यहाँ पर खेती की आमदनी और उत्पादन बढ़ाने की बहुत बड़ी संभावना है। केवल आवश्यकता है कि हम किस तरीके से खेती के अंदर नई तकनीकी का उपयोग करें। किसानों के जो नए इक्विपमेंट है, उपकरण है, उनका उपकरणों का उपयोग करके हम लागत को कम कर सकें। हमारा एक प्रयास है लागत को कम करना, उत्पादन को बढ़ाना। इन दो लक्ष्यों पर हमें काम करना है।
लोकसभा अध्यक्ष ने कहा कि वो हर परिस्थिति में किसानों के साथ खड़े हैं और उनके जीवन में खुशहाली लाने और उनकी आमदनी बढ़ाने हेतु प्रतिबद्ध हैं। उन्होंने कहा कि फसल बीमा योजना का फायदा हर पीड़ित किसान तक पहुंचाना बहुत जरूरी है।
मैंने कहा है कि जिस खेत का बीमा हो रहा है वहां पर सर्वे करने वाला व्यक्ति जा रहा है, वो उसको एक कॉपी उसको दे कि आपका इतना नुकसान मैंने पाया है, ताकि उसको फसल बीमा का अगर लाभ नहीं मिल सके तो वो क्लेम कर सके, अपील कर सके। अभी तक वो साइन करा लेता था और फसल बीमा का लाभ उसको मिलता नहीं था। फसल बीमा वाले भी कहीं मिली भगत करते थे, तो गांव में पांच पांच दस दस लोग भी फसल बीमा के की जानकारी में एक्सपर्ट हो जाएंगे, तो जैसे ही कोई आपदा आई, जिन जिन का फसल बीमा का क्लेम मिलना है, हंड्रेड परसेंट उनको क्लेम मिले।
पहली बार संसद भवन परिसर पहुंचे किसान लोकतंत्र के मंदिर और केंद्रीय कक्ष को देखकर भी काफी उत्साहित नजर आए।
वहीं लोकसभा अध्यक्ष Om Birla ने दिल्ली के पूसा इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में आयोजित पीएम किसान सम्मान सम्मेलन में शिरकत की। इस दौरान उन्होंने कृषि क्षेत्र में नवाचार कर रहे स्टार्टअप्स के उत्पादों और सेवाओं को देखा। लोकसभा अध्यक्ष ने कहा कि हमारे युवा अपनी सोच और शोध के माध्यम से कम लागत में अधिक उत्पादन का मार्ग प्रशस्त कर रहे हैं। साथ ही कृषि उत्पादों से रोजाना इस्तेमाल में आने वाली वस्तुएं बनाकर वैल्यू एडिशन में भी वे सबसे आगे हैं। उन्होंने कहा कि ये नई सोच हमारे किसानों को वैश्विक आपूर्ति श्रृंखला में अहम भागीदार बनाते हुए उनकी समृद्धि सुनिश्चित करेगी।
लोकसभा अध्यक्ष Om Birla ने पीएम किसान सम्मान सम्मेलन में कृषि क्षेत्र में नवाचार कर रहे स्टार्टअप्स के उत्पादों और सेवाओं को देखा। उन्होंने कहा कि हमारे युवा अपनी सोच और शोध से कम लागत और कम क्षेत्र में अधिक उत्पादन का मार्ग प्रशस्त कर रहे हैं।
जिस तरीके से एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर, कृषि क्षेत्र के अंदर किसानों ने नए स्टार्टअप शुरू किए हैं, विशेष रूप से नौजवानों ने नई टेक्नोलॉजी को लाए हैं और किस तरीके से किसान की आमदनी भी बढ़ सके और टेक्नोलॉजी के कारण उसकी लागत कम हो सके, ये जितने भी स्टार्टअप मैंने आज देखे, मुझे आशा है कि आने वाले समय के अंदर कृषि क्षेत्र में एक व्यापक परिवर्तन होगा, बड़ा परिवर्तन होगा।
उन्होंने कहा कि कृषि क्षेत्र को नई और अनंत संभावनाओं भरा क्षेत्र बनाने के लिए युवा साधुवाद के पात्र हैं।
मैंने कई आज इनोवेशन देखे, कई स्टार्टअपों को देखा। मुझे आशा है कि मेरे भारत के नौजवान जिस विज्ञान विज्ञान पद्धति, नई स्टार्टअप, नई सोच, एग्रीकल्चर के अंदर जिस तरीके का उनका नया सोच है, जिस तरीके का एग्रीकल्चर के प्रति उनकी समर्पण है, वो एक किसान के बेटे हैं और किसान खेती करते हुए उन्होंने किस तरीके से परिवर्तन हो सकता है, नई आधुनिकता आ सकती है, उसके लिए जो काम किया उसके लिए बधाई के पात्र है। और इन सब नौजवानों के कारण एक भारत के कृषि क्षेत्र में एक व्यापक परिवर्तन होगा।
कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय ने पीएम किसान सम्मान सम्मेलन का आयोजन किया। यह आयोजन दिल्ली में आई ए आर आई के पूसा मेला मैदान में किया गया। इस सम्मेलन में किसानों को वैज्ञानिक तरीके से खेती करने के लिए नए नए तकनीकों के बारे में जानकारी दी गई। यह सम्मेलन किसानों और एग्री स्टार्टअप को साथ जोड़ेगा।
तो कार्यक्रम Parliament This Week में वक्त हो गया है एक ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी है, बने रहिए। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। बढ़ते आगे। उपराष्ट्रपति ने गुजरात दौरे पर साबरमती आश्रम का दौरा किया। साथ ही कहा कि चरखे को देखते ही राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के संदेश की याद आ जाती है, जिन्होंने आत्मनिर्भरता को सभी स्वतंत्रताओं की कुंजी करार दिया था। उपराष्ट्रपति Jagdeep Dhankhar ने स्वावलंबन की गांधीवादी भावना को आत्मनिर्भर भारत अभियान के पीछे मार्गदर्शक ताकत के रूप में वर्णित किया। साथ ही कहा कि इस दृष्टिकोण के अच्छे परिणाम मैन्युफैक्चरिंग से लेकर रक्षा के अलावा कई क्षेत्रों में देखने को मिलते हैं। उपराष्ट्रपति Jagdeep Dhankhar ने गुजरात यात्रा के दौरान साबरमती आश्रम का दौरा किया। उपराष्ट्रपति ने गुजरात के अपने तीन दिन के दौरे के समापन पर कहा कि चरखे को देखते ही राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के उस संदेश की याद आ जाती है, जिसमें उन्होंने आत्मनिर्भरता को सभी स्वतंत्रताओं की कुंजी करार दिया था। उपराष्ट्रपति Jagdeep Dhankhar ने नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी गांधीनगर में गुजरात सरकार द्वारा आयोजित उच्च शिक्षा में उत्कृष्टता पर आयोजित एक कार्यक्रम में भाग लिया। उन्होंने राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो हज़ार बीस को लागू करने के लिए ठोस कदम उठाने के लिए राज्य सरकार की प्रशंसा की।
Massive effort had gone into it. All stakeholders were involved. And we had evolution after decades of a policy that meets our requirements. It will be a game changer. It has been adopted by most steps, states. I am sure it is a matter of time when the entire country will adopt new education policy. It is not a partisan policy. It is not a government policy. It's a national education policy.
इस दौरान उपराष्ट्रपति ने कहा कि शिक्षा में निवेश से वर्तमान के साथ साथ भविष्य में भी सुधार होता है। उन्होंने कहा कि यह शिक्षा ही है जो बड़े बदलाव लाती है।
Investment in education improves the present and geometrically improves the future. It is the education that alone makes the difference. If we have high education, excellence in higher education, there will be innovation, there will be creativity, there will be research, and other things will automatically follow.
इस मौके पर उपराष्ट्रपति ने कानूनी और पर्यावरण के क्षेत्र में विभिन्न स्टार्टअप और उद्यमियों को सम्मानित भी किया। इसके साथ ही उपराष्ट्रपति ने राज्यपाल और मुख्यमंत्री के साथ राज्य में विभिन्न शैक्षिक परियोजनाओं का वर्चुअल मोड में शिलान्यास किया।
लोकसभा अध्यक्ष Om Birla ने पर्यटक पुलिस को अधिक प्रभावी बनाने के लिए व्यापक कार्ययोजना तैयार करने का सुझाव दिया। केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय की तरफ से आयोजित पर्यटक पुलिस राष्ट्रीय सम्मेलन को संबोधित करते हुए लोकसभा अध्यक्ष ने पर्यटकों को सुरक्षित वातावरण उपलब्ध करवाने की आवश्यकता पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि भारत सर्वाधिक विविधता वाला देश है, ऐसे में पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए जरूरी है कि पुलिस अधिकारी व्यापक कार्ययोजना तैयार करें।
लोकसभा अध्यक्ष Om Birla ने पर्यटक पुलिस पर राष्ट्रीय सम्मेलन में प्रतिभागियों को संबोधित किया। कार्यक्रम का आयोजन भारत सरकार के पर्यटन मंत्रालय ने किया था। इस मौके पर उन्होंने कहा कि देश में पर्यटन के अनंत विकल्प हैं। प्राकृतिक संसाधन, ऐतिहासिक स्थल, पुरातात्विक स्मारक और धार्मिक स्थल हैं जो वैश्विक स्तर पर पर्यटन के लिए विख्यात हैं।
दुनिया के अंदर भारत एक ऐसा देश है जहां पर प्राकृतिक संसाधन है, आध्यात्मिक संस्कृति है, ऐतिहासिक पुरातत्व के हमारे कई स्मारक हैं, हमारे यहाँ पर एडवेंचर है और विविधताएं हमारे देश के अंदर है जितनी विश्व के अंदर कहीं नहीं है। दुनिया का जैसा पर्यटक जैसा पर्यटक चाहे वैसी विविधताएं भारत के अंदर है। इसलिए दुनिया के अंदर भारत पर्यटक के रूप में एक बेस्ट डेस्टिनेशन बन सकता है।
लोकसभा अध्यक्ष ने कहा कि आज मेडिकल टूरिज्म के साथ साथ Bharat eco tourism, business tourism और एजुकेशन टूरिज्म के लिए एक महत्वपूर्ण स्थान के रूप में उभर रहा है।
यहाँ योग, प्राकृतिक, मेडिकल टूरिज्म, एजुकेशन टूरिज्म, संस्कृति टूरिज्म के लिए एक बेस्ट डेस्टिनेशन दुनिया के अंदर भारत है। और इसीलिए इस विशालतापूर्ण देश के अंदर जिसके अलग अलग राज्यों के अलग अलग संस्कृति है, अलग अलग खान पान है, अलग अलग वेशभूषा है, अलग अलग कला है, संस्कृति है, शिल्पकार है, हमारे मेले हैं, ये हमारी विविधता है जिसके कारण दुनिया के पर्यटकों को हम आकर्षित कर सकते हैं।
राष्ट्रीय पर्यटक पुलिस योजना सम्मेलन का उद्देश्य पर्यटन मंत्रालय, गृह मंत्रालय, पुलिस अनुसंधान एवं विकास ब्यूरो और राज्य सरकारों, संघ शासित प्रदेशों के प्रशासन को एक मंच पर लाना है, ताकि वे राज्य और यू टी पुलिस विभाग के निकट समन्वय में मिलकर काम कर सकें। पूरे देश में एक समान पर्यटक पुलिस योजना लागू की जा सके।
संसद भवन परिसर के बालयोगी सभागार में राज्यसभा सचिवालय की ओर से दीपावली महोत्सव पर कार्यक्रम का आयोजन किया गया। दीपावली महोत्सव के अंतर्गत श्रीलंका के एक ग्रुप ने रामायण नृत्य वाटिका की प्रस्तुति दी और कई कार्यक्रम भी पेश किए गए। आइए देखते हैं त्योहार के रंगों की झलकियां। लोकतंत्र में संसदीय समितियों का अहम स्थान है। समय समय पर इन संसदीय समितियों की बैठक होती है। विभिन्न मुद्दों पर चर्चा के बाद ये समितियां अपनी रिपोर्ट सभा के समक्ष रखती हैं। तो आइए जान लेते हैं सप्ताह लोकसभा में किन किन संसदीय समितियों की बैठक हुई। बीते सप्ताह लोकसभा में संसदीय समितियों की बैठकों पर नजर डालें तो सत्रह अक्टूबर दो हज़ार बाईस को याचिका समिति की बैठक हुई। सत्रह अक्टूबर को ही ऊर्जा संबंधी समिति की बैठक हुई। सूचना प्रौद्योगिकी समिति की बैठक भी सत्रह अक्टूबर को संपन्न हुई। सामाजिक न्याय और अधिकारिता संबंधी समिति की बैठक भी सत्रह अक्टूबर दो हज़ार बाईस को ही संपन्न हुई। अठारह अक्टूबर दो हज़ार बाईस को रक्षा संबंधी समिति की बैठक संपन्न हुई। खाद्य नागरिक आपूर्ति और सार्वजनिक वितरण संबंधी समिति की बैठक भी अठारह अक्टूबर को संपन्न हुई। श्रम, कपड़ा और कौशल विकास संबंधी समिति की बैठक भी अठारह अक्टूबर को हुई। जल संसाधन संबंधी समिति की बैठक अठारह अक्टूबर को हुई। लाभ के पदों संबंधी संयुक्त समिति की बैठक भी अठारह अक्टूबर को ही संपन्न हुई। उन्नीस अक्टूबर दो हज़ार बाईस को विदेशी मामलों संबंधी समिति की बैठक संपन्न हुई। बीस अक्टूबर दो हज़ार बाईस को सरकारी उपक्रमों संबंधी समिति की बैठक हुई। बीस अक्टूबर को ही रेल संबंधी समिति की बैठक संपन्न हुई। बीस अक्टूबर दो हज़ार बाईस को ही ग्रामीण विकास और पंचायती राज समिति की बैठक संपन्न हुई।
तो कार्यक्रम Parliament This Week में इतना ही, लेकिन जाने से पहले एक जरूरी बात, आप इस कार्यक्रम को Sansad TV के यूट्यूब चैनल पर भी देख सकते हैं। हमें आपके फीडबैक का इंतजार रहेगा। अगले हफ्ते फिर मिलेंगे संसद से जुड़ी अहम खबरों के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाजत। नमस्कार।